उमर्या जुले की प्रभारी मंत्री रामकिशूर कावरे जुले में दो दिवसिय दौरे पर है जहां पाली की ग्राम सुन्दर दादर में ग्रामनों से सीधा समवाद कर प्रभारी मंत्री ने आमजन से सीधा समवाद कर मुखी मंत्री जन अभ्यान की समिक्षा की है प्रधेश सरकार के आयूश मंत्री स्वतंत्र प्रफार इवं उमर्या चीले के प्रफारी मंत्री रामकिशोर कावरे ने ग्राम सुंदर दादर में खुले मंच से सीधा समवाद कर योजनाओं की जानकरी लेने के साथ ही योजनाओं की क्रियान वयान की जानकरी ली है उन्हो का ग्राम पंचायत सचीव जवाब नहीं दे पाए आपनी ग्राम पंचायत सचीव को एक बार फिर से सर्वे कर शाहसं दुवारा चुनहित अर्थिस योजनाओं में शत्प्रतीशुत हित गुराहियों को लाभनवित करने के निर्देश दिये उन्होंने महिला इवं बाल वि आपनेतन अहरित नहीं किया जाए प्रभारी मंत्री ने सवास्थ विभाग की अमले को स्वास्थ योजनाओं का लाभ говорит को उनकी गाव में दिलाने की निर्देश दिये राजस विभाग की समिक्षा करती लेन से मांकर्ण फौती नामंत्रण का निर्देश करने प्रधानमं अंजीव श्रिवास्तव ने मुखी मंत्री जन से वाभ्यान के तहट चुनहें तरतिस योजनाओं के जान करिदी है इस अवसर पर अरजुन से सयाम तथा ग्राम पंचयत सरपंच ने भी विचार व्यक्ति किये हैं इस अवसर पर पुलिस अधिक्षक प्रमोध सिनहा स्टीम निहा सोनी, सीओ कुवर कनहाई, सीओ जीला पंचयत इला दिवारी, स्टीम निहा सोनी, जीला पंचयत सदस्य बैला अरजुन से नंगरपाली का परिशुद पाली की अधिक्ष शकुंतला प्रधान दिले पांडे उपस्तित रहे देखे मैं मद्पदेश के मुख्यमंत्री जी के निर्देश पर, पूरा मद्पदेश 17 तारीक से, देश के प्रधान मंत्री जी के जन्म दिन से, सीवा के पक्वारा के कारकम को हमने आयुजित किया था उसी कारकम को एक कदम आगे बढ़ाती हुए मद्पदेश के मुख्यमंत्री जी ने मुख्यमंत्री जन्सेवा अभियान के रूप में 17 तारीक से 31 अक्टूबरता के इस अभियान को प्रारम किया है सभी अधिकारियों को निर्देश है कि तोली बनाकर घरगर जाके सर्वे करके उस हिद्गराई को लाब मिलना चाहिए हमारे पास में 38 प्रकार के इस योजना को हमने चिन्नित किया है और भी योजना को हम जो हो सकता है उसको सामिल करके ग्राम पंचायत में हमारा सीवीर डोर डोर सर्वे हर वो वेक्ति को चाहिए वो पेंसन का हो चाहिए गरी विरेखा का रासन कार्ट का मामला हो चाहिए वो महिला बाल विकास विभाक के ऐसे 14 विभाक की जानकारी 14 विभाक का मामला है इसमें सारे विभाक के अधिकारियों को निर्देश है और सभी जन्रप्रतिनी दियों से भी चर्चा करके और भारती जन्ता पार्टी का संगठन इसमें लगकर के नीचे तक के जाकर उस वैक्ति को लाब दिलाने की जिम्मेदारी हमारी है मैं आज यहां पर आया कि धरातल में क्या है वो देखने के लिए जहां तक कमी थी मैंने निर्देश भी दिया है कि उस कमी को ठीक करने के लिए और 31 अक्टूबर तक के 100% हमारी योजना का क्रियानवन हमारे ग्राम पंचायत में करें ऐसे मैंने विभाग के अधिकारी को भी दिया और उन्हें अपने जन पर दिने लिए इस आग्रह विकिया है कि वह भी उसे अभियान में सामिल हो के गाउंगे प्रतेक परिवार में जाके प्रतेक परिवार को पात्रता रखता है उनको लाब मिलना चाहिए जानकारी बहुत सारे लोगों को है कुछ तो घबराट में मंच के सामने कभी बोलते नहीं जैसे आपको मंच में भासना देने के लिए खड़े करवा देंगे तो आप हड़ा जाओगे तो वैसे वह थोड़े से रुक के बता है लेकिन कुछ लोगों ने बता है अगर पहली ग पर नियम के था है उन पर जो बैधानी कारवाई हो सकती है वो कारवाई हम करेंगे धन्यवाद्वाद्वाद्व